हेलो दोस्तों, dish news चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम कंपैरिजन करेंगे solid के दो बॉक्सों में, एक है 9999 और दूसरा है 8181। तो इनमें क्या difference है, कौन सा बेस्ट रहेगा, आप खुद तय कीजिए। लेकिन उससे पहले अगर आप इन बॉक्सेस को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से परचेज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम आपके लिए लेकर आए हैं 10 ऐसी चीज़ें जिनसे आप खुद डिसाइड करेंगे कि कौन सा बेस्ट रहेगा आपके लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें मॉडल से। मॉडल इस प्रकार का देखने को मिलेगा। हालांकि 9999 बड़ा है और 8181 छोटा है साइज़ में। फ्रंट की बात करें तो इस प्रकार का इंटरफेस आपको मिल जाता है। यहाँ पर 3 की ऊपर वाले में है, 3 की नीचे वाले में है, लेकिन USB सामने फ्रंट में केवल 8181 में दिखाई देगी और 9999 में नहीं है। और अगर बैक की बात करें तो बैक में आपको इस प्रकार का इंटरफेस मिलता है। दोनों में LNB इनका है, एथरनेट है, 12 वोल्टेज का अडेप्टर यहाँ पर लगेगा, इसमें साइड में है। और इसके अंदर ऑडियो वीडियो केबल 3 अलग हैं और इसमें AV का पोर्ट इस प्रकार का 3.5 mm जैक वाला मिल जाएगा। HDMI है दोनों सपोर्टेड, RS232 support करता है। यहाँ पर RS232 का पोर्ट दिया हुआ है। 9999 में आपको IR sensor का ऑप्शन मिल जाता है, जबकि 8181 में नहीं है। यहाँ इस प्रकार देखेंगे तो पोर्ट यहाँ आएगा, इसका लुक इस प्रकार का जाली वाला है। और इस साइड की बात करें तो USB port आपको 99 में इस प्रकार मिलेंगे और 8181 में एक बैक में है और एक फ्रंट में है। तो आपने साइज़ देख लिया होगा, छोटा सा साइज़ है 8181 का, देख सकते हैं। लुकिंग में भी काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं इसके फीचर्स की। चलते हैं इसके इंटरनल मेनू में। जो solid का 9999 है, ये है सन प्लस चिपसेट का और ये है मोंटेज चिपसेट का। दोनों में सेम फीचर्स हैं, सेम क्वालिटी है, लेकिन कुछ चीज़ों का difference भी देखने को मिल जाता है। अगर इनकी स्टोरेज की बात करें, दोनों में 4000 चैनल स्टोरेज कर सकते हैं और 2000 ट्रांसपोंडर। अगर पिक्चर क्वालिटी की बात करें वो भी सेम है, साउंड क्वालिटी दोनों में सेम है, लेकिन AC3 audio support नहीं करते। अगर 8181 की बात करें तो उसमें लैंग्वेज सेलेक्ट करने में भी दिक्कत आती है, लैंग्वेज हिंदी सेलेक्ट नहीं होती, लेकिन 9999 में सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन जो हमारा ये 9999 है, ये है HDS2 और ये 8181 ये है HD S2X T2MI का ऑप्शन भी यहाँ इसमें मिल जाता है। तो ये बेनिफिट 8181 का एक्स्ट्रा है, यहाँ पर 9999 मात खा जाता है। हालांकि दोनों HEVC supported है, H265 format को सपोर्ट करते हैं। और अगर यहाँ पर प्राइस की बात करें तो दोनों में ये 8181 सस्ता है और 9999 महंगा है, 400 रुपये एक्स्ट्रा महंगा मिलेगा 9999। अब चलते हैं इसकी टीवी स्क्रीन पर। अब हम चलते हैं टीवी स्क्रीन पर। अब यहाँ पर बात करें, DLNA का एक ऑप्शन एक्स्ट्रा मिल जाता है दोनों बॉक्स में। DLNA मैंने यूज़ की है, इसका परफॉर्मेंस 9999 में काफ़ी स्लो है, जबकि 8181 में काफ़ी स्मूथ आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको अपने फ़ोन का डाटा अपनी टीवी स्क्रीन पर चलाना है तो उसमें 8181 बाजी मार जाता है। यहाँ पर ये थोड़ा सा पिछड़ता हुआ नज़र आता है। नेटवर्क एप्लीकेशन में आपको DLNA का ऑप्शन मिल जाता है। इसमें मुझे थोड़ी प्रॉब्लम देखने को मिली है, जबकि 8181 में स्मूथ चलता है।
एक ऑप्शन का और अंतर हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको दोनों बॉक्स में OTA support मिल जाता है, लेकिन अभी तक 9999 का कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेटेड नहीं आया है। 8181 में OTA supported है। वहाँ से अपडेट करने के बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन में जाएंगे तो एक सेट IP का ऑप्शन और नज़र आने लगेगा। सेट IP एक ऐसी चीज़ है जहां पर आप अपने सेटअप बॉक्स के चैनल्स अपने मोबाइल में भी देख सकते हैं। एक एप्लीकेशन आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल करनी पड़ेगी, फिर आप अपने मोबाइल पर सभी चैनल्स ऑपरेट कर सकते हैं, रिमोट की तरह भी काम कर सकते हैं। टोटल 128 चैनल्स ही आपके बॉक्स से आपके मोबाइल में नज़र आएंगे। तो ये बेनिफिट भी 8181 में नज़र आता है।
अब बात करते हैं मेन चीज़ की, ट्यूनर की। मैं यहाँ पर आपको एक सैटेलाइट स्कैन करके दिखाता हूँ, जिससे आप खुद अंदाज़ा लगाएंगे कि कौन सा ट्यूनर बेस्ट है। चलिए सैटेलाइट में चलते हैं। यहाँ सैटेलाइट लिस्ट मैंने निकाल ली है। मैं यहाँ पर 83 ट्रैक करूँगा। 83 के सिग्नल यहाँ पर जितने भी हैं दोनों बॉक्स में आपको दिखाऊंगा और दोनों में ट्रैकिंग करके दिखाएंगे कि किस में आपको सिग्नल ज़्यादा मिलते हैं, किस में ज़्यादा चैनल्स हमें प्राप्त होते हैं। तो चलिए स्कैन कर लेते हैं। यहाँ नेटवर्क सर्च ऑफ रखेंगे, चैनल ऑल और स्कैन टाइप रखेंगे ब्लाइंड, और टीवी यहाँ पर रखेंगे। तो इसे स्कैन करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमें टोटल चैनल्स मिले हैं 77। अब ये है बात 9999 मॉडल की। अब बात करते हैं 8181 की। मैं आपके सामने बॉक्स को चेंज करता हूँ। यहाँ पर बॉक्स लगा देते हैं दूसरा।
ये हमने 8181 बॉक्स लगा दिया है। अब यहाँ पर देखते हैं चैनल्स को स्कैन करके। हम इंस्टॉलेशन में गए, सैटेलाइट लिस्ट, यहाँ पर 83 को स्कैन करेंगे, वही टीवी चैनल्स, ब्लाइंड स्कैन और सर्च। अब देखते हैं यहाँ पर हमें कितने चैनल्स इस बॉक्स में प्राप्त होते हैं। तो हमें यहाँ पर आपने देख लिया 99 चैनल्स रिसीव हुए हैं 8181 बॉक्स में, और जबकि 9999 में 77। तो कितना डिफरेंस है आप देख सकते हैं। 8181 में मैंने खासियत देखी है कि जिस टीपी के सिग्नल कम होते हैं तो उसको भी आप रिसीव कर सकते हैं। तो ये खास बात 8181 की भी देखी गई है। तो यहाँ पर बाजी 8181 ही मारता है। साथ ही बात करें ट्रैकिंग में, देखिए अगर आप ट्रैक करना चाहते हैं इन बॉक्सों से तो 8181 में आप ट्रैक करने में डिफ़िकल्टी महसूस करेंगे, जबकि 9999 में आसानी से ट्रैक किया जा सकता है। 8181 में आप अच्छे से ट्रैक नहीं कर सकते, तो 9999 आपको यहाँ पर अच्छे से सिग्नल ला कर देता है।
अब बात करें वाईफाई डोंगल की कि कौन सा इनमें सपोर्ट करेगा। देखिए दोनों बॉक्स solid के हैं और solid में मैंने ट्राई किया यूनिवर्सल का, दूसरा मैं आपको दिखा दूं ये कंप्यूटर वाला है, अपनी लोकल मार्केट से आप परचेज कर सकते हैं। मल्टी बाइट का ये भी सपोर्टेड है। एक ये इस प्रकार का मिलेगा बड़ा एंटीना, ये है आईबोन प्लस का, ये भी परचेज कर सकते हैं, ये भी सपोर्टेड है। और साथ ही साथ एक ये है यूनिवर्सल है ये भी। तो कोई भी आप डोंगल यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं देखने को मिला, सपोर्टेड है, बिल्कुल ओके चलते हैं।
तो ये था कंपैरिजन। आप खुद सोचिए और हमें भी बताइए कि आपको कौन सा सही लगा और आपके हिसाब से कौन सा बॉक्स लेना चाहिए। नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।